जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं अजय स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Exam India war में। फ्रेंड, हम पढ़ रहे हैं इतिहास और इतिहास में मध्यकालीन भारत का इतिहास पढ़ा जा रहा है और उसमें चल रहा है अपना दिल्ली सल्तनत। और दिल्ली सल्तनत में लोदी वंश, लोदी वंश की स्थापना बहलोल लोदी द्वारा की जाती है। तो कल हमने बहलोल लोदी के द्वारा जो लोदी वंश की स्थापना की थी उसके बारे में चर्चा की। अब आज बात करते हैं उसके बेटे Sikander lodi के द्वारा। मैंने आपको कल बताया था कि बहलोल लोदी जो था वो अपने अफगान साथियों का, जो उसके अफगान साथी थे उनका बहुत ही ज़्यादा सम्मान करता था, जिससे क्या होता है वो लोग काफ़ी शक्तिशाली हो जाते हैं और अहंकार में रहते हैं। जो Sikander lodi होता है वो क्या होता है, थोड़ा सख्त होता है, वो उनकी शक्ति को कंट्रोल करने का काम करता है। तो चलिए बात करते हैं Sikander lodi की। साथ ही Sikander lodi चौदह सौ नवासी, चौदह जुलाई चौदह सौ नवासी में क्या होता है, बहलोल लोदी की मृत्यु हो जाती है। और बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद बात आती है उत्तराधिकारी की। और उत्तराधिकारी के प्रश्न पर दो नाम उठते हैं। अला वो जो बहलोल लोदी था, बहलोल लोदी ने कहा भैया देखो, जो अमीर थे उन्होंने उनसे कहा कि जो हमारा बेटवा है ना, छोटा हुआ छोटा वाला Sikander lodi, Sikander lodi का मूल नाम निज़ाम खां है। तो उसने कहा हमारे पुत्र निज़ाम खां को हमारी मृत्यु के बाद क्या करना, सुल्तान बना देना। पर आमिर का बोले, बोले नहीं, हम इसको सुल्तान नहीं बनाएंगे। काहे नहीं बनाएंगे? एक तो अक्खड़ क्वालिटी का इंसान था, किसी की नहीं सुनता था। और दूसरी बात क्या थी, इसकी जो माता थी ना वो हिंदू थी, इसकी माँ हिंदू सुना, सुनारिन थी। तो इसकी माता क्या थी, हिंदू थी, पर यह बहुत ही ज़्यादा धार्मिक कट्टर प्रवृत्ति का इंसान था। तब क्या होता है साथी, कुछ जो होते हैं वो बारबक शाह की ओर जाते हैं और कुछ Sikander lodi की ओर। फिर Sikander lodi जाता है वहाँ पर अपने आप को प्रेजेंट करता है और Sikander lodi की उपाधि धारण करके दिल्ली सल्तनत में शासन करना स्टार्ट करता है। तो बात करते हैं Sikander lodi चौदह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ सत्रह, पंद्रह सौ सत्रह में गले की बीमारी के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। तो भैया Sikander lodi, तो भाई साहब पूछा जाएगा इसका मूल नाम क्या था। तो बात करते हैं मूल नाम, अर्थात मूल नाम निज़ाम खां। निज़ाम खां पूछा जाएगा मूल नाम क्या था, तो निज़ाम खां था। अब भैया इसका एक छुटकू सा भाई था बारबक शाह, वो का था जौनपुर का राजा। कल मैंने आपको बताया कि जौनपुर को जीत लिया भैया ने, किसने, बहलोल लोदी ने। फिर अपने पुत्र बारबक शाह को वहाँ का राजा नियुक्त किया। तो इसने क्या किया, जौनपुर को जीतकर अपने दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। तो लिखिए अयोग्य भाई, अयोग्य भाई बारबक शाह, बारबक शाह को हटाकर जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में, सल्तनत में मिला लिया। का किया भैया इसने? तो दिल्ली सल्तनत में मिलाई लिहिसी। और जब दिल्ली सल्तनत में मिलाई लिहिस भैया तो का हुए है, और ये कब किया? तो चौदह सौ बानवे। अगर टाइम पीरियड पूछा जाए साथी तो चौदह सौ बानवे में। एक साहब इंपॉर्टेंट बात आती है कि इसकी माँ कौन थी? तो साहब दिल्ली सल्तनत में सिर्फ दो ही शासक हुए हैं जिनकी माँ हिंदू थी। एक तो आपका Sikander lodi हो जाता है और एक फिरोज शाह तुगलक हो जाता है। तो लिखिए, माँ इनकी हिंदू थी, हिंदू धर्म से रिलेटेड थी। किसकी? Sikander lodi की। पूछा जाता है साहब कि सिकंदर भैया जो थे इनके द्वारा एक इम्पॉर्टेंट काम किया गया है। वो का किया गया है, जो आप आगरा सुनते हैं ना, ताज नगरी आगरा, ता आगरा का काफ़ी कुछ फेमस है। आगरा का पेठा हो गया, आगरा का ताजमहल, और एक चीज़ और, आगरा का पागल खाना भी बहुत फेमस है। तो चलिए, इन्हीं के द्वारा क्या किया जाता है कि पंद्रह सौ चार में आगरा शहर की स्थापना की जाती है। आगरा को जो बसाया वो इन्हीं के द्वारा किया गया। तो लिखिए, पंद्रह सौ चार ईस्वी में इन्होंने क्या किया साथी साहब, आगरा ही बसाई दिए, आगरा शहर बसाया। और जब इन्होंने भैया आगरा बसा दिया है तो अब क्या करेंगे, ये अपनी राजधानी भी परिवर्तित कर देंगे। किस साल? पंद्रह सौ छह में। पंद्रह सौ छह ईस्वी में क्या करते हैं भैया, ये राजधानी आगरा को बनाई लेते हैं। राजधानी क्या करते हैं बाबू, आगरा को बना लेते हैं। राजधानी आगरा आई गई, दिल्ली से राजधानी आगरा आई गई। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट हो ही जाता है इनके हिसाब से। और भाई साहब ये बहुत बड़े कवि टाइप के इंसान थे, कविता लिखने का बहुत ही शौक था इनको। तो ये क्या, गुलरुखी नाम से कविता, पूछा जाता है कि गुलरुखी नाम से कविता कौन लिखता था, तो यही साहब थे Sikander lodi. भैया Sikander lodi क्या करते थे, गुलरुखी नाम से कविता लिखता था, कविता लिखता था।
तो चलिए, Sikander lodi चौदह सौ नवासी से पंद्रह सत्रह तक इसका टाइम पीरियड होता है। मूल नाम निज़ाम खां। अयोग्य भाई बारबक शाह को चौदह सौ बानवे में हटाकर जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में मिला दिया। इनकी माँ तो थी हिंदू सुनारिन थी, सुनारिन थी। पंद्रह सौ चार में आगरा शहर बसाया और पंद्रह सौ छह में राजधानी आगरा को बनाता है। गुलरुखी नाम से कविताएं भी लिखा करता था। तो ये आपको साहब समझ में आ गया होगा। अब भैया ये बहुत टैलेंटेड आदमी थे। कितने टैलेंटेड थे, इनके द्वारा क्या किया गया, एक काम किया गया, इन्होंने भूमि पैमाइश के लिए गज ए सिकंदरी नाम का एक क्या निकाला, यंत्र निकाला। क्या निकालते हैं साहब, गज ए सिकंदरी। बबुआ पूछेगा गज ए सिकंदरी का है साहब, सिकंदरी। तो ये था भूमि पैमाइश, भूमि पैमाइश, पैमाइश का पैमाना, का पैमाना उनतालीस अंगुल का होता था। कितने का होता था, उनतालीस अंगुल का होता था। पूछेगा गजे सिकंदरी का है भैया, तो उनतालीस अंगुल का पैमाना था। ये कट्टर था भाई साहब, इसने क्या किया, हिंदू मंदिरों को तुड़वाई दिया। हिंदू के मंदिर जो थे उनको तुड़वाया। माँ भले ही इसकी हिंदू थी, पर ये क्या करता है, बहुत ही ज़्यादा खच्चर टाइप का इंसान। हिंदू मंदिरों को तुड़वाकर मूर्तियों को, जो मूर्तियों के टुकड़े होते थे उनको क्या करता था, कसाईयों को मांस तौलने के लिए दे देता था। तो लिख लीजिए, मूर्तियों को तोड़कर मांस तौलने के लिए, तौलने के लिए क्या करता था, कसाईयों को दे देता था। जो कसाई नहीं होते उनको दे देता था, कसाईयों को दे देता था। और इसने क्या किया, मुहर्रम पर ताजिया निकलाना बंद कर दिया। मुहर्रम पर, मुहर्रम पर ताजिया निकालने पर क्या कर दिया साहब, प्रतिबंध लगा दिया, प्रतिबंध लगा दिया। ताजिया निकालने पर क्या कर दिया बाबू साहब, इन्होंने प्रतिबंध, प्रतिबंध लगाई दिया, बिल्कुल रोक दिया। अब इनके एक वजीर होते हैं, क्या नाम होता है उनका, मियाँ भुआ। तो मियाँ भुआ, मियाँ भुआ द्वारा एक बुक लिखी गई है तिब्ब ए सिकंदरी। बबुआ पूछेगा तिब्ब ए सिकंदरी का है, तो तिब्ब ए सिकंदरी एक औषधीय ग्रंथ है, औषधीय ग्रंथ है। तो मियाँ भुआ द्वारा तिब्ब ए सिकंदरी औषधि ग्रंथ लिखा गया। साहब 1517 में का होता है, इसको गले की बीमारी होती है और बाबू का होता है ये मर जाता है, इसकी डेथ हो जाती है, मर जाता है। तो लिखिए 1517 में का होता है, गले की बीमारी, गले की बीमारी और इसके कारण क्या होता है, मृत्यु। तो Sikander lodi, गजे सिकंदरी, भूमि पैमाइश का पैमाना उनतालीस अंगुल, मूर्तियों को तोड़कर मांस तौलने के लिए कसाईयों को दे देता था। मुहर्रम पर ताजिया निकालने पर प्रतिबंध लगा दिया। मियाँ भुआ तिब्बे सिकंदरी इन्होंने बुक लिखी है जो कि एक औषधि ग्रंथ है। 1517 में गले की बीमारी हुई जिसके कारण इसकी डेथ हो जाती है। तो साथ ही ये अपनी Sikander lodi पर एक छोटी सी प्यारी सी क्लास थी। आपको अगर समझ आया है तो कमेंट कर दीजिए, कुछ कमी है तो कमेंट कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए। कल अपने को पढ़ना है इब्राहिम लोदी जो कि लोदी वंश का अंतिम शासक होता है। इसके और लोदी वंश और दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक होता है। इसके बाद हमको कुछ विजयनगर साम्राज्य हुए, इनके बारे में चर्चा करनी है। तो अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।